हेलो फ्रेंड आज हम देखने वाले हैं कि कंपोजर को डाउनलोड करके इंस्टोल कैसे करें यूजिंग जैम सर्वर हो डाउनलोड और इंस्टोल कंपोजर यूजिंग जैम सर्वर हो डाउनलोड और इंस्टोल कंपोजर यूजिंग सर्वर सबसे पहले हम कंपोजर को डाउनलोड कर लेते हैं डाउन्लोड एंड रन composer.chatter.exe पर क्लिक करके डाउन्लोड करेंगे exe फाइल start डाउन्लोड 1.71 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 पर मेरी फाइल है जो डाउन्लोड हो जुकी है माई PC में जाएंगे हम मेरा PC है उसमें मैंने जैंप सरोड पहले से इस्टोल कर दिया है यह मेरा वर्जन है 8.1.2 वाला वो मेरा PSP वर्जन है हम यहां पर composer इस्टोल करेंगे डाउन्लोड किया है वाँ पर हम जाएंगे राट क्लिक पर क्लिक करेंगे ओपन पर क्लिक करेंगे इस्टोल फोलोवर यूजर्स क्याइंगे कुछ भी नहीं करना क्लिक करना है developer mode पर और next बटन पर क्लिक करना है next जाएंगे पहले से मेरा है तो आ गया है मैंने इस्टोल किया है jam server इसलिए आपने भी किया तो आपका भी आजाएंगा नहीं बिले तो मेरा jam server में जाएंगे jam में जाएंगे PSP में jam 812 में PSP में जाएंगे PSP.exe पर ओपन करेंगे चलिट हो भी या जाएंगे मेरा को इस्टोल करना है वहाँ पर next पर क्लिक करेंगे next पर जाएंगे और last step इस्टोल finish मेरा jam में install पोस का है composer देखो यह मेरा jam में jam सब test dog में में इस्टोल कर दिया है यहाँ पर मैं cmd लिखूंगा cmd command हम देखेंगे अब और अबजर मेरा इस्टोल हो शुका है देखो 2.5.4 composer इस्टोल हो शुका है यह में लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन में दे दूंगा कंपोजर डाउनलोड की 2.5.4 जो इस्टोर हो शुका है देखो लेटेस वर्जन है लेटेस वर्जन डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा मैं पीएस्पी वर्जन पी आपको चेक करके बता देता हूँ मेरा है वो मेरा पीएस्पी वर्जन है 8.1.2 मेरा पीएस्पी वर्जन इसलिए मैंने लिखा हुआ है जैम सर्वर के 8.1.2 नहीं से आप लारेवेट प्रोजेक्ट पे इंस्टोल कर सकते कमान लैंड से वो मैंने पहले वीडियो बना दिये वो आप देख सकते हो मैं दिस्क्रिप्शन में वो लिंक दिया दूँगा थेंक यू पर वचिंग प्लिस सब्सक्राब मैं चैनल